Hey Shubhlogy Fam, मैं शुभम जायसवाल का बहुत स्वागत करता हूँ टुडेज टेक के एक नए एपिसोड में, जहां आज टेक दुनिया की जितनी भी गर्मा गर्म अपडेट्स मैं लेकर आया हूं इस एपिसोड में। सो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मिस मत करना इस वीडियो को। तो पहली अपडेट आ रही है इंडियन क्लाउड सर्विस digibox से, जो कि रिलीज हो चुकी है, कल लॉन्च हो चुकी है ये। और बेसिकली अगर आप गूगल ड्राइव यूज करते थे तो उसका एक बहुत ही अच्छा अल्टरनेटिव हमारे सामने आया है। वैसे मैं बता देता हूँ, आत्मनिर्भर भारत और डिजिटल इंडिया के तहत ये प्रोडक्ट लाया गया है नीति आयोग के द्वारा, which means आप ट्रस्ट कर सकते हो इसके ऊपर, आपका डेटा पूरी तरह से सिक्योर रहने वाला है और बहुत ही अच्छा अल्टरनेटिव है गूगल ड्राइव का। अगर गूगल ड्राइव आप यूज़ करते हो तो पंद्रह जी बी तक आपको फ्री में स्टोरेज देखने को मिलती है। उसके ऊपर अगर आप यूज़ करते हो तो आपको कुछ मंथली चार्जेस या फिर ईयरली चार्जेस देने पड़ते हैं। यहाँ पर भी वैसा है, लेकिन यहाँ पर बीस जी बी तक आप फ्री में यूज़ कर पाओगे, यानी पाँच जी बी गूगल ड्राइव से ज़्यादा। साथ ही साथ अगर एक फाइल अगर बहुत बढ़िया अपलोड करना चाहते हो तो दो जी बी तक आप वो फाइल अपलोड कर सकते हो एक बार में, जो कि एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसके अलावा अगर आप एक इंटरप्राइज हो, यानी कि अगर बिजनेसमैन हो और या फिर इंडिविजुअल हो जो कि आप बीस जी बी से ज़्यादा यूज़ करना चाहते हो, तो बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिकल यहाँ पे प्राइस रखा गया है, तीस रुपये पर मंथ, यानी तीन सौ साठ रुपये सालाना देकर आप जो अपनी जो स्टोरेज है बीस जी बी की जगह आप कर सकते हो फाइव टी बी तक, टी बी यानी टेराबाइट तक आप कर सकते हो, और तब आप एक बार में दस जी बी तक अपनी फाइल अपलोड कर पाओगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है। हाँ, इंटरप्राइज के लिए मैं बता देता हूँ नौ सौ निन्यानवे रुपये रखा गया है सालाना, जिसमें आप पचास यूजर्स को ऐड कर सकते हो, पचास यूजर्स को ऐड कर सकते हो। साथ ही साथ आपकी जो स्टोरेज हो जाएगी वो पचास टी बी की हो जाएगी। That's great. तो अगली अपडेट आ रही है ओप्पो की तरफ से कि ओप्पो अपना फाइव जी लैब इंडिया में स्टेबलाइज करने वाला है, बहुत ही जल्दी करेगा, which means इसी हफ्ते में आपको ये न्यूज़ देखने को मिल सकती है। अब ये हैदराबाद में होने वाला और पहली बार ऐसा हो रहा है कि चाइना से अलग हटकर ओप्पो कहीं पर अपना इस तरह का कोई लैब बनाने वाला है। अब इस लैब का जो मेन काम मकसद है जो वो एक्चुअल में फाइव जी जो सर्विसेज है उनको एक्सेलरेट करना है, साथ ही साथ डेवलप भी करना है। सो, ये बहुत ही एक अच्छी चीज़ हो रही है because of Mukesh Ambani भी कई दिनों से गवर्नमेंट से गुहार लगा रहे हैं कि प्लीज़ फाइव जी स्पेक्ट्रम की स्पीड थोड़ी तेज़ करो ताकि हम जल्दी से जल्दी इंडिया के अंदर फाइव जी सर्विसेज ला सके। सो ये एक अच्छी चीज़ है। तो अगली अपडेट निकल कर आ रही है Xiaomi की तरफ से, क्योंकि Xiaomi का जो Redmi nine Pro five G China के अंदर लॉन्च हुआ था वो अब इंडिया के अंदर पाँच जनवरी को लॉन्च होने वाला है, लेकिन उसको रीब्रांड कर दिया गया है। अब उसका नाम जो रखा गया है वो Mi ten i रखा गया है फाइव जी। अब दोस्तों ये रिब्रांड कर दिया गया और टेन आई सॉरी जो Mi ten series है उसमें एक नया वर्जन लेकर आया मतलब लेकर आया गया है। और इसको रिब्रांड करने के बाद ये जो इसकी सीधी टक्कर होगी वो मोटो जी फाइव जी और साथ ही साथ वन प्लस Nord के साथ इसकी सीधी टक्कर होगी।
तो अगली अपडेट निकल कर आ रही है
मोटोरोला लवर्स के लिए, अगर आपके पास इन जो मैं लिस्ट अभी दिखाने वाला हूँ इस लिस्ट में कोई भी फोन है आपके पास मोटोरोला का, सो आपके लिए खुशखबरी because of उसमें android eleven बहुत ही जल्दी अपडेट आने वाला है। सो इसमें से कोई भी अगर आपके पास फोन हो तो अपनी सेटिंग्स पे जाकर बार बार चेक करते रहना अपनी अपडेट्स को, और जैसे ही अपडेट आती है अपडेट कर लेना और एंजॉय करना android eleven. बहुत सारे नए फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगली अपडेट निकल कर आ रही है Xiaomi की तरफ से, because of Xiaomi की Mi eleven series बहुत ही जल्द देखने को मिल सकती है। वैसे ये हो रहा था कि ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन में दिखेगी because of ये फ्लैगशिप इनकी सीरीज होने वाली है और ये स्नैपड्रैगन एट एटी एट के साथ आने वाली थी। वैसे ही आएगी एट एटी एट के साथ because of जो चाइना की सोशल मीडिया वेबसाइट है वाइबो, वहां पर कंपनी के को फाउंडर लाई जुन ने एक पोस्ट डाला था। सो वहां पर हमें देखने को मिल रहा है कि चाइना के अंदर ये मे बी अट्ठाईस दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी को ही लॉन्च होते हुए दिख सकता है। इस वजह से ये स्नैपड्रैगन एट एटी एट के साथ आने वाला पहला स्मार्टफोन हो जाएगा पूरी दुनिया में। और जैसे रूमर्स उठ रहे हैं यहाँ पर हमें six point six seven inches की Q H D plus display देखने को मिल सकती है with with higher refresh rate which is one twenty one forty four hertz की यहाँ पे हमें स्पीड भी देखने को मिल सकती है। स्क्रीन जो रिफ्रेश रेशियो होता है वो भी देखने को मिल सकता है इसके अंदर। सो, अगर ये चाइना के अंदर अभी लॉन्च हो रहा है तो विद इन अप्रैल और मई यहाँ पर इंडिया के अंदर आपको लॉन्च होते हुए दिख सकता है। मुझे आप कमेंट करके बताना क्या Xiaomi के फ्लैगशिप फोन्स आप लेते हो कि नहीं, बताना। तो वन प्लस एट का जो कॉन्सेप्ट है वो लीक हो चुका है इंटरनेट के अंदर। वन प्लस हमेशा कुछ ना कुछ नया करती है, चाहे वो मैकलेरन एडिशन हो या फिर इलेक्ट्रोक्रोमिक जो ग्लास हमें देखने को मिला था जिसमें कैमरा छुप जाता था, सो दिखता नहीं था। सेम बहुत सारे इनोवेशंस लेकर आता है वन प्लस अपने सभी डिवाइसेस के साथ। इस बार वन प्लस एट टी कुछ जो जिस तरह से लीक्स निकल कर आ रहे हैं वहां पर हमें फिर से बैक में इलेक्ट्रोक्रोमिक ग्लास देखने को मिल सकता है, बल्कि मेटलिक डिजाइन देखने को मिल सकती है, ये स्प्लैश डिजाइन है। अब इसकी खास बात क्या है दोस्तों, ये वोल्टेज के हिसाब से अपना कलर चेंज कर देगी, which means ये डार्क ब्लू से सिल्वर हो जाएगी या सिल्वर से डार्क ब्लू हो जाएगी। सो, अलग अलग तरीके की चीजें कर रहा है यहाँ पर वन प्लस। और एट्टी के जो डिजाइन है ना बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में, और जब ये लॉन्च होगा तब देखेंगे कि किस तरह का ये डिजाइन होने वाला है। वैसे जो भी यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने वीडियो शेयर की है, तो यहाँ पर काफी अच्छा और इंटरेस्टिंग देखने में लग रहा है।
दोस्तों आज की टेक अपडेट में बस
इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना मत भूलना। इस तरह के अपने काम की वीडियोस देखना चाहते हो सब्सक्राइब the channel और Shubhlogy फैमिली को आप ऐड कर लो, आप भी मेंबर बन जाओ यहाँ के। फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, अगर आप यहाँ पर हो तो अकेले मत रहो, वहाँ मुझे फॉलो कर सकते हो। आपको इस वीडियो से रिलेटेड जो भी कोई भी न्यूज़ अच्छी लगी आप कमेंट करके बता सकते हो, या ओवरऑल चैनल से रिलेटेड आपके पास कोई सजेशन है, you most welcome, आप मुझे वो भी कमेंट करके बता सकते हो। See you soon my next video, stay connected. जय हिंद, वंदे मातरम।